नमस्का जहिंद, मेरा नम है सुजीत पांडे, आप देख रहे हैं All Exam Guide Guru का YouTube चैनल यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आगए हैं, पिछले 30 साल से बार-बार exam में आए हुए 100 GKGS के question दोस्तों, यह भारत के सभी exam में आ सकते हैं, आप जिस exam की तैयारी कर रहे हैं, उसमें यह question आपको मिल सकते हैं repeat हो सकते हैं, इतनी यह शांदार question है दोस्तों, हम आपके लिए रोज 100 question की यह video लेकर आते हैं, आप में से जो पुराने student हैं सब जानते होंगे बहुत ही शांदार question है, आप हमें बस केवल motivate करिए इस वीडियो को like करके आपका एक second ही चाहिए, लिटरली एक second लगता है like करने में तो वीडियो को like करके हमें motivate कीजिए कि आपको ऐसे ही शांदार practice set paper हमारी चनल पर regular आपको लाते रहें करेंगे इस वीडियो को start बिना देर के हुए super fast speed में पहला question दिखिए अरुणाचल प्रदेश की स्थापना किस वर्ष हुई थी, पहला question आपका यह है तो यहाँ पर आपका अरुणाचल प्रदेश की स्थापना के लिए right answer हो जाएगा, option number यहाँ पर right answer है आपका बी, 1987 में अरुणाचल प्रदेश की स्थापना होई थी, option number यहाँ प्रदेश की स्थापना होई थी, option number यहाँ प्रदेश की समद्र से लगा हुआ है माल्दिव, pdf का पूर्ण रूप क्या होता है, तो pdf का फुल फॉर्म होता है, portable document format, pdf का फुल फॉर्म होता है अगला कोश्चन है सयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्री खेल क्या है तो सयुक्त राष्ट्र अमेरिका इसका जो राष्ट्री खेल है ये है आपका बेस बॉल ऑप्शन मबरे बेस बॉल सयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्री खेल है अगला कोश्चन है ओरं को से संबनित है ए बहुत ही फेमस क्रिकेटर कपिल देव जी से संबनित है, पहला वर्ल्ड कप जो भारत को मिल था क्रिकेट में उनका बहुत योगदान रहा, कपिल देव जी क्रिकेट माई स्टाइल के लेखक हैं अगला कॉशन दिखिए दिल्ली इस्त जंतर मंतर को किसे ने बनवाया था दिल्ली में जो जंतर मंतर है उसको बनवाने का जोश्रे जाता है यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिये गए है महराजा जैसिंग द्वती को दिल्ली इस्त जंतर मंतर बनवाने का श्रे जाता है राष्ट्री ताप विद्धुत निगम लिमिटेड एनटी पीसी की स्थापना की सुवर्ष हुई थी तो एनटी पीसी इंगलेश में है नेशनल थर्मल पावर कॉर्परेशन एनटी पीसी की स्थापना हुई थी आपका 1975 option number यहां बड़ी 1975 right answer हो जाएगा जितनी भी नवरतन और महारतन कंपनियां है उनके फुलपों, उनके नाम और कभी स्थापना हुई थी याद रखना ठीक है जिसे BHEL, Gale, Sale, Steel Authority of India ऐसे जितनी भी कंपनियां एनटी पेसी सभी के आपको याद होना चाहिए किस राजिका लोक सभा में सबसे जाता प्रतिनित्त है तो सबसे जादा लोक सभा में प्रतिनित्त है उत्तर प्रदेश राजिका option number C तुन्डरा प्रकार की जलवायू किस महादेश में पाई जाती है तो तुन्डरा प्रकार की जो जलवायू है यूरोप महादेश में पाई जाती है option number B यूरोप महादेश राइट आंसर हो जाएगा अगला कोशन है कि भारत का 29 राजि कौन सा बना था अब 28 हो गया है लेकिन जब पहले 29 थे 29 राजि कौन सा बना था या रखना तेलंगाना राज भारत का 29 राजि बना था option बड़ी तेलंगाना राजि राइट आंसर हो जाएगा अगला कोशन है कि अरावली पहाडी की सबसे उची चोटी कौन सी है तो अरावली पहाडी की सबसे उची चोटी आपकी गुरु शिखर चोटी अप्शन नमबर भी गुरु शिखर चोटी अरावली पहाडी की सबसे उची चोटी है जब लंडन में पहली गोल में Massachusetts उसमें लंडन में ब्रिटिश पढ़ानवंत्री यो थे रैम से मैक डोनौल्ड थे रैम से मैक डोनौल्ड राइट आंसर हो जाएगा धन एध्यक कहां पेश किया जाता है तो धन एध्यक पेश किया जाता है लोग की सभा में Option number 2 लोक सभा राइट आंसर हो जाएगा ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन क्या कहलाता है तो ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन उर्धो पातन कहलाता है Option number उर्धो पातन राइट आंसर है गांधी सागर बांध किस परियोजना का हिस्सा है तो जो गान्दी सागरबांध है या आपका चंबल परियोजना का हिस्सा आ है option number C किस संविधान संसोधन विदेग दवारा संसद ने मतदान की आई 21 से 18 वर्ष की तो मतदान की आई 21 से 18 वर्ष 61 संविधान संसोधन के तहित की गई option number 61 संविधान संशोधन right answer है गुलाम वंश का आखरी अंतिम शाशक कौन था तो गुलाम वंश का आखरी जो शाशक था क्यूमर्स था option number B क्यूमर्स गुलाम वंश का आखरी अंतिम शाशक था सबसे कम वन किस राज्य में पाए जाते हैं सबसे कम तो सबसे कम वन पाई जाते है हर्याना राज्य में option नमड़ी हर्याना राज्य right answer हो जाएगा प्रश्ण के लिए अगला question देखिए इसमें आपसे पूछा गया है दिल्ली सल्तनत के तहत कुल कितने जो हैं आपके राजवंशों ने शाशन किया option number B right answer है सबसे बड़ा इस्तंदारी मैमल कौन है सबसे बड़ा इस्तंदारी मैमल की बात हो रही है तो सबसे बड़ा जो इस्तंदारी मैमल है यहाँ पर आपका right answer हो जाएगा blue whale मचली option number A में आपको दिया है blue whale मचली और ये सबसे बड़ा इस्थन्दारी मेंबल कहलाता है अगला कोशन देखिए अगले कोशन क्या पूछा गया आपसे अगले कोशन आपसे पूछा गया है नेमदले के तिन से कौन एक अर्ध विक्सित बच्चे को जन्मे देता है अर्द विक्सित बच्चे को जन्म देता है पूछा गया है यहाँ पर आपको जो option दियेगा है option number C कंगार हुग यहाँ पर इसे प्रशने के लिए बिलकुल सही answer हो जाएगा यह एक अर्द विक्सित बच्चे को जन्म देता है option number C तुगलक वंश का अंतिम शाषक कौन था तो जो तुगलक वंश था यहाँ राइट आंसर हो जाएगा आखरी शाषक था आपका नसरुद्दीन महमूद option number C नसरुद्दीन महमूद तुगलक वंश का आखरी शाषक था संगमरमर का सूतर बताईए इनमें से क्या होता है तो संगमरमर जो होता है यह आपका CACO3 संगमरमर का सूतर होता है option number CACO3 राइट आंसर है भारत में आजादी के समय कॉंग्रिस के अध्यक्ष कौन थे तो भारत के अंदर आजादी के समय कॉंग्रेस के अध्रक्ष थे आपके जे भी क्रपलानी जी अप्चन नमर सी जे भी क्रपलानी जी कॉंग्रेस के अध्रक्ष थे प्रोजेक्ट ईलिफेंट भारत में किस वर्ष शुरू किया गया था तो प्रोजेक्ट एलिफेंट ये चाल भुआ था आपका 1992 में उप्शन नमबर Century 1992 में प्रोजेक्ट एलिफेंट शुरू हुआ था निम्द दलकितम से कौन सा बांगलादेश का एक बंदरगा है तो बांगलादेश का एक फेमस प्रसिद बंदरगा आपका चट गाओं बंदरगा ऑप्शन नमबर भी चट गाओं बंदरगा निम्द चोटियों में से कौन सी हिमालय नेपाल हिमालय चितर में सित नहीं है कपाल हे माले का हिस्सा नहीं कहलाता ज्यम्द मैसिक कौन सा बांध ज्यार खंट लॉट zg सेश शायत लगती है तो पर राइट आनसर क्या हो जाएगा प्रश्ण लिए प्रश्ण के लिए राइट आंसर है आपका त्रिपूरा ऑप्शनमडी त्रिपूरा राइट आंसर है निम्द मैं से कौन सा बैराज बांध भारत बांगलादेश शीमा के सबसे नजदीक है तो भारत बांगलादेश शीमा के सबसे नजदीक है आपका फरक्का ऑप्शनमडी फरक्का बांध भारत और ब यहाइँ है नेम जान से कौंसा शहर गंगा नदीज स्थित नहीं कि तो गंगा नदीज मार्ग पर इस्थित नहीं है पुछागया है लकनव यह गंगा नदीजिक अप्र आपका याफ को रोड़त क कौ्रों कर आता है तो वहाँ पर आपका Ages के न सी पूर्वी का नीचे वाला हिसा में और सब्सक्राइबन ऑंदों औरómo्नेस्टेशन किसी दोरा शुरू किया गया था तो नव दन्य आंदोलन ये वंदना शिवा के द्वारा इस्टार्ट किया गया था उप्षनमड़ी वंदना शिवा राइट आंसर है सागर माथा किसका नेपाली नाम है तो सागर माथा मांट एवरेश्ट का नेपाली नाम है मांट एवरेश्ट को नेपाली में सागर माथा कहा जाता है अगला कौशन दिखिये तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गया है बैंगलूरू, कोडाई कनाल, वारंगल और नादेर में से यदि आपको मेप याद होगा और शहर याद होगे कौन से कहाँ पन है थोड़े बहुत तो नांदेड ये बहुत उपर पड़ता है बैंगलूरू, कोडाई कनाल और वारंगल ये आपके साउट में पड़ते हैं नीचे तरब पड़ते हैं थोड़े निवने मैं से कौन सा तिलहन की स्रेणी के अंतरगत नहीं आता ओइल सीट्स में नहीं आता तो तिलहन में देखो पहले क्या आता है तो यहांपर आपको जो इधन दीएगा है समय से जैव इधन एक जीवास में जय नहीं है पेट्रोलियम बिटुमिन और डामर ये सभी जीवासमी इधन है जैव इधन जीवासमी इधन नहीं है अगला कॉशन दिखिए गो वर्धन मठ निंदमिक इस इส्थान पर इस्थित है तो गो वर्धन मठ जो आपका इस्थेत हैं यहां पर यहında का हम जाप तो यह आपका पूरि पूरी मैं पूरि पूरि में घो वर्धन आन्प इस्थेत है आपको पता हो जमसिस पूर्ट यहां पार right answer है शुक्र गया 안सर हैं किल तो शुक्र के एक भी उपग्रह नहीं है option नमर डि बուद और चुक्र के पास एक भी उपग्रह नहीं option नमर यहां पर राइट अंसर हो जायगा दो क्रमागत आमावस्यां फुल मून के बीच अनुमानित अवधी बताईए तो दो अमाउश्याओं के बीच में जो अनुमानित अवधी होती है वो करीब एक महीने मतलब 29.5 दिन option number A यहाँ पर right answer हो जाएगा 29.5 दिन right answer है दोस्तो कॉशन आप देखी रहे हैं कितने शांदर कॉशन है यह कॉशन आप जिसे एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आ सकते हैं और हमने देखी है हर एक्जाम में GK और GS आता है हर एक्जाम में आपके लिए हमने 10,000 GK के MCQ कॉशन तैयार की हैं कितने एक नहीं दो नहीं 10,000 कॉशन और यह 10,000 कॉशन आपको 300 रुपे की PDF पे गूगल पे पेटियम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो जो हमारे शेयल पर सुरू से जुरा है उसके लिए भी और जो नया पहली बार आया उसको मिल जाएगी कितने कॉशन मिलेंगी 10,000 कॉशन रट लोगे ना तो जी के जी एस महा श्ट्रॉंग हो जाई हर सब्जेक्ट म 90 डिगरी पूर्व यामोत्तर से होकर नहीं गुजरतीन में से कॉन? बांगल अलिस से जाता है भूतान से भी मेहाला से वी सिक्किम से 90 डिगरी पूर्व यामोत्तर नहीं जाता है option नमड़ी यहां पर right answer है भॉगॉलिक छित्र में प्रजातियों का विकास एक स्थान से दूसर स्थान पर होता है प्रसारित होता है इसको क्या कहते हैं तो प्रजातियों का जो विकास होता है भॉगॉलिक छित्र में इसको अनुकूली विक्रण कहते हैं एडप्टिव रेडियेशन कहा जाता है ऑप् अधिकतर भूमी कत जलका यूज होता है अगला कोश्य दिखिए डैश ऐसे बहुनी है जो पांस साल से अधिक सालों से अक्रशित रही है मतलब उस्का क्रशी नहीं किया गया है उसर है और सुधार कारें के माध्यम से उस पे सुधार के फिर उस पे खेती किया जा सकता है तो पांस साल से खेती नहीं की है, तो बंजर तो हो गई है, लेकिन यदि उसको सुधारेंगे, तो खेती कर सकते हैं, तो खेती योग्य बंजर भूमी, option number C, खेती योग्य बंजर भूमी, मैगनीज का भंडार सुन्दरगर, निम्दलगितमेश का भंडार सुन्दरगर, यह पढ़ता है, आपका उडिसा राजी में, option number C, उडिसा राजी राइट आंसर है, गोवा राजी का कुल शेतरफल कितना है, तो गोवा राजी का कुल शेतरफल 3702, किलोमीटर वर्ग, यह कि निम्दलगितमेश किस राजी में, राजी विधान मंडल में दो सदन है, तो राजी के विधान मंडल में दो सदन है, आपके महराष्ट राजी में, option number C, राजी राइट आंसर है, मार्च 2022 तक की उपलब जानकारी के अनुसार, भारती समिधान में, भारती नागरिकों के कि निम्दलगितमेश कि कौन सा मानक साधन है, जिसके दवारा भारत में चुनाओ कराई जाते हैं, तो भारत में चुनाओ कराई जाते हैं, electronic voting machine के दवारा, EVM जिसको बोलते हैं, option number C, भारती समिधान का कौन सा अनुशित कानूनों के समान संदक्षण और कानूनों के समानता बदान करता है, तो कानून के समानता और समान संदक्षण अनुशित 14, option number यहाँ पर C, राइट आंसर हो जाएगा, अनुशित 14, एक्स जिसकी आई दस वर्स है, कार खाने में कारे करता है, कारे रत है, निम्दलगितम से किस अधिकार का उलंगन किया जा रहा है, एक्स के, तो कार खाने में काम कर रहा है, सिर्फ 10 वर्स का है, तो शोशन के विरुद उसके अधिकार का उलंगन हो रहा है, option number B, 14 वर्स से कम उम्र के बच्चों को कार खाने में या किसी भी खतरनाक जवापर काम नहीं कराया सकता, भारते सम्विधान के अनुशार, प्रधान मंतरी क के निउकती किस के दौरा की जाईगे, तो भारते सम्विधान के अनुशार, प्रधान मंतरी के निउकती, भारत के राष्ट्रपती के दौरा की जाईगे, option number C, भारत के राष्ट्रपती के दवारा right answer है, छोटे राज्यों के कुल अपवादों के अतिरिक्त, राज्य सुभर्खा सवारे के कि सलिया गया है, भारतीय निर्टकियों क्या निर्टकी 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 में सबसे पहली ढलतीरिछी कि मसमें नमबर A यहां पर right answer हो जाएगा शिक्षा के अधिकार को भारती सम्विधान में वर्ष डैश में एक मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया तो सिक्षा के अधिकार को 2002 में मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया option number D right answer है भारत के समविधान के अनुसर प्रतेक राज की प्रतेक विधान सभा जब तक की जल्दी भंग ना हो जाए अपनी पहली बैठक के लिए निर्तिति से कब तक जारी रहती है तो विधान सभा होती है चैसा विधान सभा विधान स सभा और राज सभा होती है आपकी 6 वर्ष तक पांच वर्ष विधान सभा हाला की राज सभा को कभी भंग नहीं किया सकता अगला कोशन भारते समविधान में राज के नीति निशक्षिद्धांतों के तहत नमलेकित में से किस अनुछेद में ग्राम पंचायतों का गठन है का उलेक किया गया है तो ग्राम पंचायतों का गठन अनुछेद 40 option number D अनुछेद 40 right answer है भारते समविधान के अनुछेद 43 B को किस रूप में जोड़ा गया तो 43 B में राज के नीति निशक्तत्तों को जोड़ा गया option number C राज के नीति निशक्तत तो right answer है भारत के समविधान में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ती भारत के राष्ट पती के रूप में चुनाओं के लिए तब तक ही योगी नहीं होगा जब तक उसने कितने वर्ष आयू पोंड़ना कर ली हो तो राष्ट पती के लिए 35 वर्ष की आयू चाहिए यदि आप 35 साल के हो तो राष्ट पती के लिए चुनाओं लड़ सकते हैं भारति समविधान का अनिम्दल कित में से कौन सा अनुच्छेद निदेशक सिध्धानतों के अनुपरयोग के बारे में बताता है तो अनुच्छेद 37 में निदेशक सिध्धानतों क संसोधन विदेहक इसको पारित किया था अर्जुन मुंदा जी ने option number A अर्जुन मुंदा जी right answer है आमित भारत में लोकसवा चुनाओं लड़ना चाहता है कितने अडिक्तम सीमा है जहां से वो चुनाओं लड़ सकता है तो अमित जादा से जादा दो जगा से चुनाओं ल लगा जाएगा तो मैंने आपको थोड़ देर पहले बताया 14 वर्ज से कम मुंदा की वच्ची को आप नहीं लगा सकते भारतिय संविधान का अनुपलिकत में से कौन सा अनुछेद कुल मामलों में दौनों सद्नों की सयोग तो बैठा काउलिक करता है तो दौनों सद्नों क किस अनुछेद में कहा गया है कि किसी वी व्यकित को एक ही अपरात के लिए एक से जादा वार सजा नहीं मिलेगी भारतिय संविधान कि किस अनुपलिके संविधान का अनुछेद 282 किस सम्विधानिक निकाई के बारे में बताता है तो अनुचे 288 वित आयोक के बारे में बताता है option बड़ी निम्नलगितम से कौन सा भारती सम्विधान के प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है तो भारती सम्विधान के प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है तो स्वतंता न्याय समानता है कुलीन तंत्र ये वर्ड प्रस्तावना में नहीं दिया गया पैंगुइन चिडिया कहां पर पाई जाती है तो पैंगुइन चिडिया अंटार्किटिका में पाई जाती है Option number C, Antarctica में penguin चिडिया पाई जाती है वह विलुप्त पक्षी जिसके चोंच में दान्थ था तो वह विलुप्त पक्षी है Orcheopteryx जिसके चोंच में दान्थ था Dolphin वरगीकरत किये जाते हैं किस में तो Dolphin एक इस्तंदारी है Option number D, इस्तंदारी राइट आंसर हो जागा Dolphin क्रेप शक्र में किस का संसलेशन होता है तो क्रेप शक्र में पायरविक अमल का संसलेशन होता है Option number B, अनौक्सी सुषन का अंतिम उत्पाद होता है तो अनौक्सी सुषन का अंतिम उत्पाद लेक्टिक अमल होता है मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपसिष्ट कौन सा होता है तो शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपसिष्ट होता है आपका यूरिया और यूरिया राइट आंसर है इस्तंदारी इसमें यूरिया बनाते हैं तो इस्तंदारियों का यूरिया यक्रत या ली साफ होता है, तो खून रुद्र शंत है आपका, यहाँ पर रूट अंशर हो जाएगा बोमन संपुट में, option offered बोमन संपुट रूट रूट अंसर है मुत्र का पीला रंग किसी मौजूद की कान होता है, तो पीला रंग होता है, यूरोख्रोम की मोजूध की कारणा option number D गुर्दे की कार्यात्म की unit बताइए तो गुर्दे की कार्यात्म की unit है आपकी नेफ्रों option number C नेफ्रों right answer है क्रत्यम गुर्दा नेमलेगे तमेंसे किस सिधान पर कारे करता है तो क्रत्यम गुर्दा dialysis पर कारे करता है जिसके किड़नी खराब हो जाए तो डायलसिस कराना पड़ता है मानव शरी में यूरिया का अरिक्तम मात्रा किस में पाई जाती है तो हमारे शरी में मुत्र में यूरिया की अरिक्तम मात्रा पाई जाती है option number C कि अप्वेख्वन का प्रियोग कि स्कृपा करने के लिए होता है अपप्सर्जन बोलते हो गई या Sindy सामानिता निशेचन होता है तो सामानिता निशेचन डिम्व वाहनी नली में सामानिता निशेचन होता है मीना माता रोग का करण बताइए तो मीना माता रोग का करण आपका पारा अप्शन नम्बर ये पारा राइट आंसर है निम ने लेकित अनुवांशिक रोगों में कौण सा योन संबनित रोग है तो अनुवांशिक रोगों में योन संबनित रोग है आपका हीमोफीलिया option number ही हीमोफीलिया right answer है जापानी N-Saphylitis का कारक होता है तो जाफानी एन सेफिलाइटिस ये विशाणू या वायरस के काण होता है option number B विटमिन B2 का अन्यनाम बताइए तो विटमिन B2 का अन्यनाम है राइव फ्लेविन option number C एक कटोर परिश्रम करने वाले पुरस को देनिक उर्जा की आवशकता होती है कितने कैलोरी तो कटोर परिश्रम करने वाले को 4000 किलो कैलोरी देनिक उर्जा के लिए चाहिए निम्नमैसे कौन सा विटमिन पानी में घुलनशील है तो पानी में आपका घुल जाता है विटमिन B ये पानी में घुल जाता है विटमिन B option number B नवजात बच्चों के लिए इस सबसे आदर्श भोजन क्या है तो सबसे आदर्श भोजन है दूद्ध वो भी मा का दूद्ध सबसे जादा 6 महने तक और आखरी कौशन है कि बहु आशदी चिकित्सा M.D.T. किसके संक्रमण के लिए है इस कौशन का अंसर आप कमेंट करके बताओगे मैं आपको दो आप्शन दे रहा हूँ एक ओप्शन है आपका कोड ओप्शन नमबर है और दूसा ओप्शन है इट्स इन में से किसके लिए M.D.T. चिकित्सा का प्रयोग करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिगा चैनल पर पहली बार आए हैं और रोज सौसो कॉशन के ऐसे वीडियो देखने चाहते हैं चैनल को सब्सक्काइब कर लेना जिसको भी पीडियेफ चाहिए निशी देखने नंबर वाटसप कर लेना 99 रुपे में 10,000 GKGS की पीडियेफ मिल रही है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका लिए शुभू जय हिंद जय भारत